इसको ऐसे खोला जाता है, ये पूरा लूअर हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए इसमें डाल दिया पूरा। इसको ऐसे यहाँ पे लगाना पड़ता है। ये देखिए सिंपल तरीका है। ये छेद से मक्खी जो है अंदर गई है, तो यहाँ पे हम ये अभी इंस्टॉल करेंगे, ये वाला हमारा जुगाड़ ट्रैप। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये ब्लू ट्रैप पे, ये देखिए उसी टाइप का ल्यूअर है, बस इसमें हमने ये डाल दिया। ओ इसमें देख सकते हैं कुछ कुछ हिल रहा है, अरे बाप रे, खोल ही देते हैं। ये देखिए ये ऐसे तरीके से खुल जाता है। शायद आपको इस ट्रैप के बारे में जानकारी हो, लेकिन आज डिटेल में मिलने वाली है। दोस्तों आज मैं आपको मेरी बचपन की एक थोड़ी सी कहानी बताता हूँ। जब मैं स्टडी करने के लिए बैठता था तो उस टाइम पे क्या होता, मेरे पास में एक बल्ब होता था छोटा सा, तो उस बल्ब में ना बहुत सारे कीड़े आते थे और वो मुझे काफ़ी डिस्टर्ब करते थे स्टडी करते इस टाइम पे। आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा। तो मैं क्या करता था, वहाँ पे एक नोटबुक का पन्ना फाड़ के लेता था, उसको नारियल के तेल में डुबो देता था और वहीं पे पास में बल्ब के पास में लगा देता था, तो वो कीड़े जो है उसके ऊपर चिपक जाते थे और मुझे परेशान करना बंद कर देते थे। ऐसे ही दोस्तों हमारे खेती में भी होता है। जब हम हमारे खेत में कोई भी फसल लगाते हैं तो वहाँ पे हमें कीड़े बहुत परेशान करते हैं, सकिंग पेस्ट परेशान करते हैं। तो उसके लिए दोस्तों कम से कम खर्चे में हम क्या कर सकते हैं, जो कीड़े होते हैं ना दोस्तों वो मीटिंग करते हैं, उस मीटिंग करने की वजह से वो कीड़े बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। वो मीटिंग अगर हम रोक देंगे तो वो कीड़े वहीं पे रुक जाएंगे, उनकी साइकिल ब्रेक हो जाएगी, टूट जाएगी वहाँ पे। तो दोस्तों वहाँ पे हमारा काफ़ी सारा जो नुकसान होने वाला है वो नहीं होगा। और दोस्तों जो खास करके ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत बढ़िया है, क्योंकि वहाँ पे वो केमिकल स्प्रे कर नहीं पाते और कीड़ों को रोक नहीं पाते। तो कम से कम खर्चे में कैसे रोका जाता है, तो ट्रैप से रोका जाता है। तो इसके लिए अलग-अलग जाल आते हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने यहाँ पे सारे ट्रैप्स लिए हैं दोस्तों, छोटे से लेके बड़े से लेके, कुछ जुगाड़ू पर्सनली मैंने भी बनाए हैं। ये ऑरेंज कलर का मैंने एक ट्रैप बनाया है कीड़ों के लिए, उसके बाद ये वाला मैंने बनाया है लाइट वाला, बैटरी उसके साथ ली है। और पूरे ट्रैप दोस्तों, ट्रैप के प्रकार कितने होते हैं, इसको इससे जो है कीड़ों को कैसे रोका जाता है, इसमें खर्चा कितना होता है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, कौन सा ट्रैप कौन से फसल में लगाना चाहिए, जो भी कंफ्यूजन है सारा सारा क्लियर होने वाला है आज के वीडियो में। क्योंकि ये वीडियो हम केवल एक दिन शूट नहीं करेंगे, कम से कम 3 से 4 दिन शूट करने वाले हैं। पूरा सिस्टम जो है हर एक प्लॉट पे हम लगाएंगे, हर एक प्लॉट लगाने के बाद उसका पूरा रिजल्ट देखेंगे, रिजल्ट देखने के बाद पूरी उसकी जानकारी लेंगे दोस्तों। तो ये वीडियो दोस्तों पूरा देखना है और जो भी चैनल पे नए हैं चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। दोस्तों ट्रैप में जो पहला प्रकार आता है वो Sticky Traps, जिसको हम chipku trap बोलते हैं। ये देख सकते हैं मेरे हाथ में है, यहाँ पे ये येलो ट्रैप है और एक ब्लू ट्रैप है। दोस्तों Sticky Trap में दो ही तरीके के ट्रैप होते हैं, एक येलो और ब्लू। ये ट्रैप में एक्चुअली क्या होता है कि ये चिपकू होते हैं, यानी कि ये देखिए इसके ऊपर जो है चिपचिपा पदार्थ लगा होता है और ऐसे चिपकते हैं।
ये देख सकते हैं। अब ये येलो और ब्लू क्यों होता है? क्योंकि दोस्तों जो कीड़े होते हैं ना, वो इसके ऊपर आकर्षित होते हैं और इसके ऊपर आके चिपक जाते हैं। सिंपल फॉर्मूला है। दोस्तों इसमें कौन कौन से कीट फंसते हैं, ट्रैप होते हैं? देखिए सकिंग पेस्ट जो जो भी है, एफिड्स हैं, जेसिड्स हैं, थ्रिप्स हैं, वाइट फ्लाई है, मक्खियाँ हैं, इसमें सब सारे चिपक जाती हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे दिखाई देता हूँ, क्योंकि ये जो दो ट्रैप हैं एक हफ्ता पहले मैंने इसको सेंटर में लगा दिए थे। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये ब्लू ट्रैप पे देख सकते हैं कितनी सारी मक्खियाँ यहाँ पे चिपकी हैं, छोटे छोटे थ्रिप्स चिपके हैं, पूरा भर चुका है ये एक्चुअली। और इसके ऊपर भी मैं आपको दिखाता हूँ, इसके ऊपर धूल भी चिपक गई है और ये छोटे छोटे थ्रिप्स है, इसमें बहुत बारीक बारीक कीट है, वाइट फ्लाई है। और सबसे खास बात क्या है कि आपके खेत में अगर ये दो ट्रैप आपने एक एकड़ में कम से कम पंद्रह से बीस ट्रैप अगर लगा दिए, आपके एरिया में थ्रिप्स वाइट फ्लाई ज़्यादा है अगर लगा दिए, इससे क्या होगा कि आप मॉनिटर कर सकेंगे कि आपके खेत में कौन सा सकिंग पेस्ट है, खास करके सकिंग पेस्ट के लिए है दोस्तों। तो ये मॉनिटर करेंगे तो मॉनिटर करने के बाद आपको पता चलेगा कि इसके बाद आपको स्प्रे कौन सा लेना है, कैसे लेना है, तो ये आपके लिए आसान हो जाएगा। तो अनर्गल जो स्प्रे के लिए आप खर्चा करते हैं वो आपका वहाँ पे बच जाएगा मॉनिटर करने के वजह से। अगर आपके खेत में वाइट फ्लाई है तो वाइट फ्लाई का ही आप इस पे ऊपर देख के स्प्रे कर सकते हैं, ना कि आप थ्रिप्स का स्प्रे लेंगे, ये ज़रूरी नहीं है। तो ये बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। इसका एक नुकसान ये है कि जब हम स्प्रे करते हैं तो इसके ऊपर ज़्यादा पानी जाता है या बारिश का पानी गिरता है तो इसका चिपचिपापन जो है वो कम हो जाता है। लेकिन एक क्रॉप में आप इसको एक बार लगा देंगे तो काम हो जाता है। इसके अगर खर्चे की बात करें तो दोस्तों देखिए, इसमें खर्चा आपको एक एकड़ में अगर आप लगा रहे हैं तो ये एक ट्रैप मैंने पूरा जो है ये चालीस से पचास रुपये को लिया था। इसके तीन पीस होते हैं, यहाँ से ये देखिए, ये एक कटता है, ये दूसरा कटेगा, तीसरा कटेगा। ऐसे छोटे छोटे पीस आप, आप एक एकड़ में ढेर सारे लगाइए, जितना लगाएंगे उतना बहुत ही आपके, आपके लिए बढ़िया है। और ये दोस्तों आप हर एक फसल में लगा सकते हैं, ऐसी कोई फसल नहीं है कि जहाँ पे ये नहीं लगा सकते। हर एक A to Z ऐसे कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, बस इसके ऊपर सकिंग पेस्ट चिपकता है। अब दोस्तों ये तो बात हो गई ये chipku trap की, Sticky Traps की। अब हम नेक्स्ट ट्रैप देखते हैं नेक्स्ट प्लॉट में। दोस्तों अभी हम यहाँ पे एक बेल वर्गीय फसल में आए हैं। ये जो है सेम की खेती है दोस्तों। ये हमारे संजू भाई का प्लॉट है, लगभग यहाँ पे आधा एकड़ का प्लॉट है पूरा। और ये प्लॉट जो अभी हार्वेस्टिंग पे आ चुका है, कंटिन्यू हार्वेस्टिंग चालू है। तो इस प्लॉट में जो है दिक्कत मुझे समझ में आ रही है, तो हमने ये प्लॉट पास में था, सोचा इसमें हम ये ट्रैप लगाएंगे। ये हमारा ट्रैप जो है ये Fly T Trap है और इसका छोटा सा एक उप प्रकार आप इसको बोल सकते हैं। दोनों का काम एक ही है, लेकिन थोड़ा सा रिजल्ट आने के बाद ही इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो पहले आज हम यहाँ क्या करेंगे कि यहाँ पे दोनों ट्रैप जो है इंस्टॉल करते हैं और देखेंगे कि क्या होता है, कैसे होता है। तो इंस्टॉलेशन देखिए बहुत ही आसान है। हम क्या करेंगे कि ये इसको ऐसे खोला जाता है, ये खोल जाने के बाद ये एक ल्यूअर होता है दोस्तों, इसके बारे में भी बाद में देखते हैं हम। ये ट्रैप हुआ, ठीक है। नीचे का हिस्सा इसका येलो रहता है, ऊपर का हिस्सा वाइट रहता है। नीचे के हिस्से में आपको सिंपल तरीके से यहाँ पे पानी भर देना है।
ये पानी मैंने भर दिया। फिर क्या करूँगा कि ये जो मैंने बाकी ल्यूअर लिया है, ये ल्यूअर मैंने काफ़ी बड़ा लिया है क्योंकि ज़्यादा दिन तक यहाँ पे चल सके। तो ये इस टाइप का ल्यूअर होता है, ये देखिए इसमें से स्मेल निकलती है। और छोटा ल्यूअर अगर होगा तो यहाँ भी आप फंसा सकते हैं, अगर बड़ा है तो आप यहाँ पे ऐसे रख सकते हैं। मैं यहाँ पे ना बांध ही देता हूँ, घुमा के इधर बांधो, सिंपल तरीका है। ये देखिए हमने ल्यूअर यहाँ पे फंसा दिया। अब ल्यूअर फंसा देने के बाद क्या है कि इस ल्यूअर को हम अंदर की तरफ ऐसे रखेंगे, बाहर की तरफ रखेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। और फिर हम इसको ऊपर से ऐसे बंद कर देंगे। ये देखिए इसको बंद करते समय लॉक होना चाहिए। ये ये देखिए नीचे से पूरा लॉक हो गया। अब दोस्तों ये हो गया ट्रैप, ये देखिए कंप्लीट हमारा। अब इसमें होता क्या है, नीचे से एक छेद रहता है, ये देखिए आपको शायद दिख रहा होगा, ये होल रहता है, ऊपर से कोई होल नहीं रहता। ऊपर से ये पूरा Fly T Trap जो है पूरा पैक रहता है, नीचे से होल रहता है। अब जो भी चीज़ हमें इसमें ट्रैप करनी है वो नीचे से जाएगी, अंदर फंस जाएगी और आगे का रिजल्ट आने के बाद ही देखते हैं। अब यहाँ पे हम इसको टांग देते हैं पहले तो। अब हमने ये बाकी ल्यूअर, बासी ल्यूअर जो भी इसको बोलते हैं, ये हमने क्यों लगाया है, हम इस फसल में क्यों टांग रहे हैं, ये सारा चीज़ जो है हम रिजल्ट आने के बाद ही देखेंगे। डन। अब हमारा जो दूसरा है ये वाला, इसमें भी हम ल्यूअर वही इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए उसी टाइप का ल्यूअर है, बस इसमें हमने ये डाल दिया। बस ये वाला बहुत सिंपल है, इसमें पानी वानी नहीं है, डायरेक्ट हमने डाल दिया है और सीधा डब्बा हमने पैक कर दिया और कोई चीज़ इसमें हमने डाली नहीं है। तो इसका भी रिजल्ट और इसका भी रिजल्ट दोनों का अब यहाँ पे हम आते हैं दोस्तों दो दिन बाद। अब हम आए हैं तोरई के प्लॉट में। ये पूरा तोरई का प्लॉट अभी हार्वेस्टिंग इसका काफ़ी हो चुका है, माल अभी काफ़ी निकल चुका है और इसमें कोई ट्रैप लगा नहीं है। तो ये देख सकते हैं ये थोड़ा सा अलग तरीके का ट्रैप है, ये देखिए। तो ये हम इस तोरई के प्लॉट में लगाने वाले हैं। तो दोस्तों ये दोनों साइड से ऐसे खुलता है, ये देखिए इस साइड से भी और इस साइड से भी। इस ट्रैप का नाम है Entrap, ये देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है Entrap ट्रैप। ये किस लिए होता है, क्यों होता है, वो भी देखेंगे, लेकिन इसका डायरेक्ट हम पहले इंस्टॉलेशन करेंगे। दोस्तों ये जो है ये चीज़ ये ऊपर ऐसे लगती है, ये इधर से पैक होता है और इसके साथ ये भी लूअर दिया, जैसे हम लोगों ने Entrap फ्लाई के लिए, वो Fly T Trap के लिए लूअर था, इसके लिए भी लूअर है। ये देखिए entrap veg fly trap lure यहाँ पे लिखा है। और ये थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि इसके ऊपर लिखा है keep away from children, not for consumption, मतलब खाने के लिए नहीं है। तो हमें क्या करना है, सिंपल सा है, ये छोटी सी डिब्बी इसके ऊपर जो दी है इसको खोल देना है, इस तरीके से खुल गई। और उसके बाद हमें क्या करना है कि ये यहाँ पे दिया भी है इंस्ट्रक्शन इसके ऊपर पूरा, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ कई जगह पे दिया नहीं रहता है। पूरा लूअर हम इसमें डाल देंगे, ये देखिए इसमें डाल दिया पूरा निचोड़ के। लूअर डाल देने के बाद ये जो हमने पॉलीथीन ली ये भी इसमें अलग से डाल देंगे, क्योंकि इसके अंदर भी स्मेल रहता है दोस्तों, ये भी स्मेल होता है इसमें भी। इसको डिब्बे हम बंद कर देंगे, फिर हम ये इसको यहाँ पे ऐसे सेट कर देंगे। ये एक ड्रम है, ये दोनों तरफ से बंद हो जाता है। इसमें इधर से होल है, इधर से होल है, ऊपर से पैक है। अब अंदर लूअर चली गई इसके अंदर, वो स्मेल बाहर आएगी। अब हम इसको यहाँ पे टांग देंगे, ये वाला भी। तो ये देखिए ये भी यहाँ पे सेट हो गया। तो अब चलिए मिलते हैं इसके पास भी दो दिन के बाद। दोस्तों ये है Wota T Trap, मेरे हाथ में है। अभी हम सीधा जो है टमाटर के प्लॉट में आए, तो यहाँ पे हम Wota T Trap लगाने वाले हैं। इसका इंस्टॉलेशन कैसे होता है, सिंपल है। ये नीचे से देखिए डंडी में घुसाने के लिए होता है, ये देखिए हमने यहाँ पे घुसा दिया इस तरीके से। फिर दोस्तों क्या होता है कि इसमें ऊपर ये ल्यूअर लगाने के लिए एक चीज़ दिया रहता है, ये देखिए इसको ऐसे यहाँ पे लगाना पड़ता है। ये देखिए सिंपल तरीका है, ये लगा दिया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारे पास ये लूसिन ल्यूअर है, ये देखिए यहाँ पे Wota T Trap के लिए साइन दिया है इसमें। हम इसको फाड़ के क्या करेंगे, बस ये लूअर जो है इसके अंदर ये निकाल दिया। तो इसमें हम क्या करेंगे कि ये इसमें सीधा लगा देंगे। ये यूनिवर्सल होता है, इसमें कोई भी आप ल्यूअर लेंगे तो इसमें ये बैठ जाता है। इसके बाद हम इसको यहाँ पे ऐसे लगा देंगे, ये लग गया। और फिर आखिरी का काम क्या होता है कि ये ट्रैप है, तो ट्रैप कैसे होंगे कीड़े, तो उसके लिए हम इसमें ये पानी डाल देंगे। तो दोस्तों इसका भी फ़ायदा, ये कौन से फसल में इस्तेमाल करना चाहिए, कहाँ पे करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, वो भी देखेंगे। लेकिन इसका रिज़ल्ट आने के बाद, लेकिन कोई भी चीज़ करेंगे तो पहले रिज़ल्ट देखना चाहिए। तो दोस्तों चलिए इसके साथ भी मिलते हैं दो दिन बाद। तो दोस्तों बात करते हैं ये फनल ट्रैप की, इसको Pheromone Trap भी कहते हैं। शायद आपको इस ट्रैप के बारे में जानकारी हो, लेकिन आज डिटेल में मिलने वाली है। तो दोस्तों ये जो Pheromone Trap है, इसमें क्या होता है कि ऊपर की तरफ ऐसे गोल होता है और नीचे की तरफ ये देखिए ऐसे पॉलीथीन होती है, और इस पॉलीथीन में पाउडर होता है, इसलिए कि ये पन्नी जो है ये चिपके ना। इसको हम सबसे पहले क्या करेंगे कि इसको नीचे से पूरा पैक कर देंगे ऐसे। ये देखिए हमने इसको पकड़ा और हमारे पास ये डोरी है और इसको हमने बांध दिया ऐसे। बहुत सिंपल है इसको इंस्टॉलेशन करना। ये लगा दिया, ये देखिए हो गया, ये हमारा पन्नी बन गया। ऐसा खड़ा ऐसे शंकु आकार का बनना चाहिए। और इसको ना ऊपर से ऐसे आप निकाल सकते हैं, ये देखिए, ये देखिए ये हो गया। और ये अंदर का हिस्सा कैसा है देखिए। और इसमें हम क्या करेंगे, इसमें भी एक ल्यूअर लगता है। ये देखिए, ये हेली ल्यूअर है। दोस्तों अगर ल्यूअर की बात करें तो अभी तक आपने देखा कि जितने भी हम प्लॉट में जा रहे हैं सब में ल्यूअर लगा रहे हैं। ल्यूअर के अलावा भी कई सारे ट्रैप होते हैं, उसके बारे में भी जानकारी हम लेंगे। तो ये देखिए, ये ल्यूअर हमने निकाला। और ये ल्यूअर का भी समय होता है, एक टाइम तक, साल भर के लिए नहीं चलता है, कुछ समय होता है, वो मैं आपको बताऊंगा रिजल्ट के बाद ही। ये हमने यहाँ पे लूअर लगाया, इसके स्मेल से जो है, जो मेल है वो मेल इसके तरफ आएंगे। पतंग मेल जो होते हैं दोस्तों वो आते हैं। खास करके थोड़ा सा मैं आपको क्लू दे देता हूँ रिजल्ट के पहले ही। ये देखिए, डन। अब हम इसको क्या करेंगे कि सिंपल तरीके से यहाँ पे हम इसको टांग देंगे। डन। तो दोस्तों इस तरीके से हमारा यहाँ पे ये Pheromone Trap का इंस्टॉलेशन हो गया। अब हम शाम को हमारे जुगाड़ू ट्रैप लगाएंगे। दोस्तों वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको कहा था कि कीड़े जो है लाइट्स की तरफ जो है बहुत अट्रैक्ट होते हैं, उधर बहुत लाइट की तरफ दौड़ते हैं, उनको बहुत पसंद है। जैसे कि मैंने येलो ट्रैप आपको दिखाया था, ब्लू ट्रैप दिखाया था, जो दिन में कलर्स की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो अभी रात के बज रहे हैं आठ और हम यहाँ पे फील्ड में आए हैं। ये भिंडी का प्लॉट है, उसके उस साइड में जो है अमरूद का प्लॉट है, इधर मिर्ची की भी एक लाइन है। तो यहाँ पे हम ये अभी इंस्टॉल करेंगे, ये वाला हमारा जुगाड़ ट्रैप, जुगाड़ नंबर एक है। उसके बाद जुगाड़ नंबर हमने दो भी किया है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन इसका जो रिजल्ट है, बाकी चीज़ें हैं, वो हम कल देखेंगे। तो अभी हमने देखिए सिंपल एक हमारा बल्ब है, ये रॉड हमने बनाया है। इसको अभी हम क्या करेंगे, हमारे पास एक बकेट है, बकेट में केवल यहाँ पे पानी डालेंगे हम। उसके बाद हमने क्या है, यहाँ पे कुछ घर का तेल लाया है, वो डालेंगे थोड़ा। अब ये क्यों डाल रहे हैं, किस लिए डाल रहे हैं, ये आपको सुबह पता चलेगा इसका रिजल्ट देखने के बाद। और फिर सिंपल तरीका है, ये मैंने इसको यहाँ पे ऐसे रखा, इसके बाद इसको थोड़ा ऊपर उठा लेता हूँ, इसको इसके नीचे रख देता हूँ। फिर हमारा यहाँ पे एक्सटेंशन बोर्ड ये हो, देखिए अभी हो गया चालू, ठीक है। ये वाला अभी हमारा पूरा सेट हो गया। देखिए अभी किस तरीके से दिख रहा है। अभी संजू भाई ने हमारी पूरी लाइट यहाँ पे बंद कर दी। उसके बाद हमारा ये दोस्तों दूसरा जुगाड़ू है, इसको भी हम सिंपल तरीके से, हमारे पास यहाँ पे 12 वोल्ट 12 एम्पेयर की बैटरी है, इसको हम सीधा यहाँ पे ऐसे कनेक्ट करेंगे। ये देखिए इसको भी हमने कनेक्ट कर दिया यहाँ पे, ठीक है। इसमें भी वही प्रोसेस करेंगे, लेकिन ये बकेट का कलर अलग है, लाइट का कलर अलग है, इसके भी कुछ का वजह है, उसके भी बारे में बात हम करेंगे, लेकिन पूरा रिजल्ट पहले देखेंगे। इसमें भी पानी हमने भर दिया, फिर इसमें भी हमने जो ऑयल लाया है घर से वो डाल देंगे। ये देखिए अब दोस्तों हम ये वाला भी चालू कर देते हैं। अब ये वाला क्या करेंगे, थोड़ा सा अंदर दूर रख देते हैं क्योंकि रिजल्ट देखना ज़रूरी है। तो थोड़ा सा ये वाला ना हम यहाँ पे रख देते हैं। आप चाहे तो स्टूल पे रख सकते हैं, चाहे जैसे रख सकते हैं। तो हमने ये वाला यहाँ पे रखा, अब उसमें ऑयल ऑयल डाल दिया है। तो दोस्तों हमने एक ट्रैप जो है यहाँ पे रख दिया है, ठीक है। अभी ये देखिए पूरा अंधेरा यहाँ पे हो जाएगा। लाइट्स बंद कर दो दोनों वाली। और यहाँ पे शायद ही आपको जो है लाइट्स बहुत कम दिख रही होगी, लेकिन मुझे तो यहाँ पे लाइट्स बहुत दिख रही है, एकदम ऑरेंज ऑरेंज सब दिख रहा है। और दूसरा वाला ट्रैप हमारा जो इधर लगा हुआ है ये भी अभी चालू है, ये देखिए, ये देख सकते हैं। और काफ़ी थोड़ा बहुत रिजल्ट आ गया, लेकिन अभी आपको मैं रिजल्ट पूरा नहीं दिखाऊंगा। तो दोस्तों हमने यहाँ पे जो जुगाड़ ट्रैप, लाइट ट्रैप बनाया है उसको यहाँ पे हमने इंस्टॉल कर दिया है दोनों के दोनों। अब हम कल देखेंगे इसमें कैसे ये क्या हुआ, इसके फ़ायदे क्या है, इसके नुकसान क्या है, और डिटेल में देखेंगे। तो चलिए मिलते हैं कल। आज हम सबसे पहले तो देखने वाले हैं सेम के प्लॉट में हमने जो ट्रैप लगाया था। आपको कुछ याद आ रहा ही नहीं कौन सा हमने सेम के प्लॉट में लगाया था। हमने सेम के प्लॉट में एक फ्लाइटी लगाया था और एक चौकोन ग्लास वाला लगाया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये फ्लाइटी है, ओ इसमें देख सकते हैं कुछ कुछ हिल रहा है, अरे बाप रे। और नीचे से भी काफ़ी भरा है, अरे अरे अरे। और इधर वाला देखते हैं, इधर वाले में कैसा क्या है, इधर वाले में कुछ हिल रहा है, देखते हैं फिर भी इसमें क्या स्थिति है क्या नहीं है। ऊपर भी कुछ चिपका है, बाहर से भी चिपका है। तो सबसे पहले तो दोस्तों इस ट्रैप के बारे में हम जानकारी लेते हैं। हमने इंस्टॉल किया, अब रिजल्ट भी देखने वाले। तो जानकारी ये है कि ये देखिए, हम इसको बाकी ल्यूअर कहते हैं, ये देख सकते हैं। ल्यूअर जो होता है दोस्तों, ये क्या होता है कि जो मेल है उसको अट्रैक्ट होता है। ल्यूअर यानी कि क्या होता है कि एक स्मेल होता है, उस ल्यूअर से स्मेल निकलती है और वो स्मेल आपके प्लॉट में हल्का हल्का फैल जाती है और उसके तरफ जो मेल है वो आकर्षित होते हैं और वो इस ट्रैप में आते हैं और फंस जाते हैं। इससे क्या होता है कि जो मेल है उनका मेटिंग नहीं होता फीमेल के साथ और उनकी साइकिल जो है वो ब्रेक हो जाती है। तो ये फ़ायदा होता है। तो हर एक ल्यूअर जो अलग होती है। तो दोस्तों ये जो ल्यूअर होता है ना, इसकी एक लिमिट भी होती है, साठ दिन, पचास दिन, चालीस दिन। तो लगभग आप जो है एक से डेढ़ डेढ़ महीना तक आप इस बाकी ल्यूअर को रख सकते हैं, उससे ज़्यादा मत रखिएगा। और दोस्तों सबसे खास बात, अब ये लगाना कहाँ कहाँ है, तो देखिए जहाँ जहाँ बेल वर्गीय फसल है, जैसे कि आपका ये सेम हुआ, तुरई हुआ, उसके बाद आपका वाटरमेलन हुआ, या ऐसी जो फसली बेल वर्गीय है जहाँ पे फल मक्खी, इसमें बस फल मक्खी ही फंस फंसती है, जैसे कि हमारे महाराष्ट्र में फल माशी जिसको बोलते हैं, फल में छेद करती है, फल मक्खी इधर उधर घूमती रहती है, वो वही इसमें ट्रैप होती है दोस्तों।
दूसरा चीज़ ये है कि इसको और भी फसल में लगा सकते हैं, जैसे कि हमारा अमरूद है, अनार है, मैंगो है, आम की फसल है, संतरा है, मौसम्बी है, जो भी फसलें हैं, इन सारे फसलों में आप फल मक्खी में, वेजिटेबल में ये वेलवर्गीय और फ्रूट्स में आप फ्रूट्स में कोई भी फ्रूट्स में जिसमें फल मक्खी परेशान करे लगा सकते हैं। अब हम दोस्तों देखते हैं इसका रिजल्ट। तो देखिए पहले हम इसमें देखते हैं क्या क्या है। अभी ये मैं यहाँ से खोलता हूँ। ओ, ये देख सकते हैं दोस्तों, एकदम गजब। हमने ल्यूअर कैसे बांधा था, बड़ा था, तो देखिए ये, और इसमें पूरी जो है फल मक्खियाँ भर चुकी है। आप इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं। ऑयल डालने से क्या होगा कि फल मक्खियाँ उड़ भी नहीं पाएंगी, चिपक जाएंगी। तो होता क्या है कि जब हम इसको ऐसे लगाते हैं तो इसके नीचे से, इसके नीचे से फल मक्खी अंदर आती है स्मेल की तरफ, और स्मेल इसका फैलता है ये लोअर का। तो स्मेल फैलने की वजह से वो अंदर आती है और इसमें फंस जाती है पीले वाले में, और पीले वाले में फंस जाने के बाद उनको बाहर निकल कर निकलने का रास्ता नहीं होता। तो यहीं में हमने पानी जो भरा था उस पानी में पूरा फल मक्खियाँ फंस गई है, ये देख सकते हैं। इसमें चाहे तो आप कोई केमिकल भी डाल सकते हैं जिसमें आके फंस जाए, साबुन का पानी भी डाल सकते हैं जिसमें आके गिर जाएंगे। ये देखिए इसमें ढेर सारा भरा है। दोस्तों क्या लग रहा है आपको देख के, ये मज़ा आया कि नहीं? इतना अच्छा रिजल्ट हमने निकाला है इसको दो से तीन दिन के अंदर। अब हम दूसरा देखते हैं। अब दोस्तों ये जो हमने छोटा सा ग्लास वाला लगाया था, इसमें ल्यूअर डाल दिया था, जैसे कि मार्केट में मिलता है वैसे के वैसे इस्तेमाल किया था, इसमें हमने कोई जुगाड़ इस्तेमाल नहीं किया था। तो अभी थोड़ी देर पहले मैं आया था तो मैंने ऐसे हिलाया था इसको, तो कुछ मक्खियाँ इसमें से उड़ी थी हल्का फुल्का, लेकिन मुझे तो इसमें कोई मक्खियाँ नहीं दिख रही है। हम क्या करते हैं, इसको खोल ही देते हैं। ये देखिए ये ऐसे तरीके से खुल जाता है। तो ये देख सकते हैं इसमें केवल ल्यूअर है और कुछ नहीं है। अब इसकी क्या वजह हो सकती है कि इसमें केवल ल्यूअर है और इसमें मक्खी फंसी नहीं है? इसकी वजह यह है कि ना तो इसमें पानी है, ना तो इसमें कोई केमिकल है। कोई भी जो फल मक्खी वाली दवा होती है वो दवा आप अगर इसमें डाल देंगे तो जो फल मक्खी है इसमें आएगी और वो इसमें मर जाएगी। तो इस ट्रैप में मैंने इसलिए नहीं डाला था कि आपको ये बताना ज़रूरी है। उसमें पानी था तो फंस गई, इसमें कोई चीज़ नहीं डाली तो हम इसमें फंसी नहीं, केवल मक्खी अंदर आई और साइड के होल से निकल गई। तो ये होता है फ़र्क दोस्तों छोटे ट्रैप में बड़े ट्रैप में। बस इसमें आपको क्या करना है कि जो फल मक्खी का केमिकल, कोई भी केमिकल होता है, आप इसमें डाल सकते हैं। डालने के बाद मक्खी जब आएगी तो वो घुट के यही में मर जाएगी। और ये लूअर जो हमने डाला था यही वाला अभी के वैसे के वैसा है, ये देख सकते हैं, ये ऐसा ही रहता है। आपको अब इसको एकड़ में कितने लगाने हैं, ये जो है दोस्तों आपको एक एकड़ में पाँच से छः लगाने हैं और ये कम से कम पंद्रह से बीस लगाने हैं। मतलब इसके मुकाबले आपको इसमें ये तीन गुना लगाने पड़ेंगे, तब जाके आपको रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों ये तो हुआ हमारा सेम के प्लॉट में हमने जो लगाए थे। अब चलते हैं दूसरे वाले प्लॉट में, वहाँ पे भी देखना ज़रूरी है कि क्या क्या रिजल्ट आया है। दोस्तों पुलिस जैसे चोर को पकड़ने के लिए अलग अलग ट्रैप लगाती है, जैसे जाल बिछाती है, वन्य जीव हम पकड़ने के लिए जंगल में जो परेशान करते हैं उनको अलग अलग ट्रैप बिछाते हैं। उसी तरीके से ट्रैप जो है अलग अलग तरीके के होते हैं, दिखने में थोड़े अलग अलग होते हैं, कुछ क्रिटिकल रहते हैं, कुछ कीड़े अच्छे तरीके से फंसते हैं। तो इसमें एक्चुअली हुआ क्या है, ये देखिए काफ़ी गजब का ये भर चुका है। ये देख सकते हैं कितना हिल रहे हैं इसमें, ये देखिए मार तहल पहल मार उछल पुछल चल रही है कीड़ों की। ये देखिए इसमें भी फल मक्खी फंसती है। और अभी हमने ये Entrap जो ये ट्रैप है ये हमने तोरई के फसल में लगाया। इसमें जो है फल मक्खी बहुत ज़्यादा परेशान करती है तो हमने इसमें लगाया था। आपने इसका इंस्टॉलेशन देखा ही था, लेकिन ये कौन कौन से फसल में लगा सकते हैं, जहाँ पे Fly T Trap और जो मैंने ग्लास दिखाया था वहाँ वहाँ ये आप लगा सकते हैं। वेल वर्गीय फसलें और फ्रूट्स में दो जगह पे आप इसको लगा सकते हैं जहाँ आपको फल मक्खी ये ट्रैप करनी है। और इसमें क्या हुआ है कि ये छेद से मक्खी जो है अंदर गई है, अंदर जाने के बाद ये लूअर के आसपास घूम घूम के वहीं पे भूखे ही यहाँ पे मर के नीचे फैल रह गई है। ये देखिए, अगर आपको लग रहा है कि आपके यहाँ पे ढेर सारी और फंस के बाहर निकल रही है तो निचले हिस्से में आप साबुन का पानी डाल सकते हैं या ऑयल डाल सकते हैं या कोई केमिकल डाल सकते हैं जिससे फल मक्खी मर जाए। तो इस तरीके से आप ट्रैप कर सकते हैं। दोस्तों आप जो है इसको एक एकड़ में पाँच से छः ट्रैप लगा सकते हैं, आपके बजट के अनुसार भी है। अगर आप, और एक चीज़ ये भी है कि आपके प्लॉट में ज़्यादा प्रकोप है तो आप इसको ज़्यादा लगाइएगा, क्योंकि आप इसको एक बार ले लेंगे तो आप इसको लाइफ टाइम चला सकते हैं, बस आपको ल्यूअर डालना पड़ता है। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। जहाँ पे ऑर्गेनिक खेती आप लोग कर रहे हैं वहाँ पे तो ये बहुत बढ़िया आपका काफ़ी सारा खर्चा भी बचा देगी। तो कैसे लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक ढेर सारा कीजिए कि हमने बहुत ही अच्छे तरीके से ये ट्रैप किया है। दोस्तों अब हम सीधा आ गए हैं टोमेटो प्लॉट में, जहां पे हमने Wota T Trap लगाया था। दोस्तों Wota T Trap जो है एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करता है। इसमें जो लूअर लगाया था हमने, ये देखिए ये लूसिन लूअर ऊपर की तरफ लगाया था। हमारे से गलती हो गई थी, उसके ऊपर एक ढक्कन था, इसको खोल देना चाहिए तभी जाके इसका स्मेल फैलता है और इसके तरफ पतंग आते हैं। दूसरी चीज़ क्या हुआ, हमने इसमें जो पानी भरा था वो धूप से जो है बाष्पीभवन हो गया था, तो उसके लिए हमें क्या करना है कि इसमें ऑयल डाल देना ताकि उससे जो है इवापोरेशन नहीं होगा पानी का। तो हमने क्या किया कि दोबारा हमने आके दूसरे दिन चेक किया। एक्चुअली आज हम तीसरे दिन यहाँ पे आ रहे हैं, दूसरे दिन आके हमने चेक किया इसमें कुछ फंसा है कि नहीं। हमें दिखा कि इसमें कुछ फंसा नहीं है, तो आप, आप ऐसी गलती ना कीजिएगा। तो हमने क्या किया कि पानी डाल दिया, उसके बाद हमने इसमें ऑयल डाल दिया और ऑयल डालने के बाद यहाँ पे ये रिजल्ट्स मैं आपको ये पूरा खोल के ही अभी दिखाता हूँ, गजब के रिजल्ट्स आए हैं। इससे क्या होता है कि टोमेटो के अंदर जो पतंग आते हैं वो पूरे पतंग इसमें ट्रैप हो जाते हैं और ट्रैप होने के बाद आपके टोमेटो के अंदर जो लीफ माइनर आता है दोस्तों, जैसे कि ये देखिए यहाँ पे लीफ माइनर पत्ती के ऊपर आया ना, ये लीफ माइनर आने से पहले ही आपका रोकथाम हो जाए, क्योंकि पतंग की साइकिल ब्रेक हो जाएगी यहाँ पे। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं ये पतंग है ना सफ़ेद वाला, ये देखिए उड़ भी नहीं पाया, ऑयल के अंदर जैसे ही गिर गया। यहाँ पे इस साइड में देखिए काफ़ी पतंग गिरे हुए हैं। अभी हमने कल दोपहर में डाला था तब जाके अभी तक इतने पतंग यहाँ पे अटक गए हैं। ये देखिए इसके अंदर भी और है, ये किनारे में देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, तो ये दिख रहा है, हाँ ये पतंग है। ये तो ये रिजल्ट काफ़ी अच्छा दिया है। और ऑयल डालने की वजह से पानी का बाष्पीभवन नहीं होगा। और इसको आप एक एकड़ में पंद्रह से बीस तक लगा सकते हैं इसको, और इसके रिजल्ट्स बढ़िया आपके सामने ही हैं। और ये लूअर हमने नीचे लगाया था, इससे स्मेल काफ़ी फैलती जाती है और फैल के जो है मेल पतंग है इसके तरफ आते हैं। और इसमें ल्यूसिन लूअर, हेली ल्यूअर, दो ल्यूअर आप लगा सकते हैं। और ये ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है जहाँ जहाँ पे आपको पतंग ट्रैप करने हैं, जैसे कि टोमेटो हुआ, बैंगन हुआ, जहाँ पे पतंग आते हैं, अंडी डालते हैं और उनका साइकिल बढ़ता है, वहाँ वहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं। जैसे पत्ता गोभी हुआ, गोभी हुआ, इन जैसे फसलों में भी लगा सकते हैं। और इसका ल्यूअर जो है पचास से साठ दिन में इसका ख़त्म हो जाता है, फिर इसमें दूसरा ल्यूअर लगाना पड़ता है। Wota T Trap की एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जैसे कई सारे मुझे कमेंट आते हैं कि शूट बोरर, फ्रूट बोरर हमें कंट्रोल करना है, तो यही से कंट्रोल करना है। पतंग जब ट्रैप हो जाएंगे तो शूट बोरर, फ्रूट बोरर का जो इल्ली होता है, सुंडी होती है, वो तैयार ही नहीं होगी। तो ये सबसे महत्वपूर्ण शूट बोरर, फ्रूट बोरर के फ़ायदा है ये। बैंगन के फसल में हमने कौन सा ट्रैप लगाया था, तो Pheromone Trap, जिसको फनल ट्रैप भी बोलते हैं। तो ये देख सकते हैं, इसमें हमने जो है हेली ल्यूअर लगाया था। इस ट्रैप में जो है आप ल्यूअर आपके फसल के अनुसार बदल सकते हैं। आप इसमें ल्यूसिन ल्यूअर भी लगा सकते हैं, बाकी ल्यूअर भी लगा सकते हैं। आप इसमें जो है पतंग ट्रैप करते हैं, जैसे कि सबसे ज़्यादा आपने इसको देखा होगा कि मकई के फसल में जो अमेरिकन फॉल आर्मी वर्म आता है, उसके जो पतंग आते हैं इसमें बहुत ज़्यादा ट्रैप किए जाते हैं। अभी हम इसमें क्या ट्रैप कर रहे हैं कि जो शूट बोरर, फ्रूट बोरर के जो पतंग होते हैं वो इसमें ट्रैप कर रहे हैं, क्योंकि बैंगन के फसल में ज़्यादा परेशान करते हैं। इसके अलावा जो है दोस्तों वाइट ग्रब, उसके बाद जो पत्ता गोभी में जो सुंडी लगती है उसके पतंग होते हैं, धान के फसल में जो लगते हैं पतंग वो भी इसमें ट्रैप कर सकते हैं, या तो टमाटर के फसल में अभी हमने जो वोटा ट्रिप लगाया था उसमें जो पतंग, ये भी आप इसमें फंसा सकते हैं। बस इसका आकार अलग है और ये चीज़ अलग तरीके से बनाई गई है, लेकिन इसमें तो आप कर ही सकते हैं। लेकिन अब इसका रिजल्ट देखते हैं। आप इसको जो है एक एकड़ में दोस्तों छः से सात लगा सकते हैं। तो इसमें ये चीज़ पता नहीं क्या फंसी है, एक चीज़ देख सकते हैं, आपको दिख रही होगी, कीड़ा है कोई टाइप का। हम इसको खोल के ही देखते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा मल्चिंग पेपर पे डाल के। दोस्तों हमने इसको खोल तो दिया है, पलट के देखते हैं थोड़ा सा इसमें क्या क्या फंसा है क्या नहीं फंसा है। हाँ पतंग फंसे है इसमें, लेकिन बहुत छोटे छोटे, ये देख सकते हैं, काफ़ी बेबी स्टेज के हैं, ये देख सकते हैं। बड़े पतंग इसमें फंसे तो नहीं है, दिख रहे कि नहीं इसमें, थोड़ा सा क्लोज से देख लो, काफ़ी छोटे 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 पतंग हैं। यही पतंग जो है बड़े भी हो जाते हैं।
ये देखो यहाँ पे गिर गए हैं छोटे छोटे पतंग हैं। तो ये ट्रैप इसमें किया जाते हैं दोस्तों। एक्चुअली ये देखिए, एक्चुअली बड़े पतंग होते हैं लेकिन अभी बेबी स्टेज के हैं। लेकिन ये बात एक और बात ये है कि ये प्लॉट बहुत ही बेहतरीन तरीके से ग्रो किया है और इस प्लॉट में ज़्यादा प्रकोप नहीं है शूट बोर का, इसलिए इसमें हमारे जो है इस Pheromone Trap में कम फंसे। लेकिन यही चीज़ आप अगर मक्के के फसल में लगाते हैं तो आपको बहुत दिखेगा, क्योंकि हाँ वहाँ पे अमेरिकन फॉल आर्मी वो बहुत परेशान करती है। तो आपके अनुसार आप अलग अलग फसलों में ये Pheromone Trap का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। हमने मार्केट के सारे ट्रैप देखे, लगाए, इंस्टॉलेशन किया, उसके रिजल्ट्स देखे, कहाँ कहाँ लगाने देखे। लेकिन दोस्तों मार्केट के अलावा कई सारे ट्रैप ऐसे होते हैं कि जो हम हाथ से बना के हमारे फसल में जो है कम खर्चे में ये कीटों का जो है हम मतलब निदान कर सकते हैं, रोकथाम कर सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे ये ट्रैप जो खुद से बनाया है पूरा तरीके से, रात में हमने लगाया था इसको, बाकी तो दो दिन पहले लगाए थे। तो इसमें देख सकते हैं पतंग, काफ़ी पतंग इसमें एक रात में इतने फंसे हैं। हमने ऊपर से ऑयल डाला था, ऑयल के परत के ऊपर चिपक गए हैं, ये देखिए। तो कौन सा बेस्ट लग रहा है, मार्केट वाले लग रहे हैं कि ये वाले लग रहा है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हमने बस तसला लिखा, इसमें डाला, इसमें हमारा क्या है, बस एक बल्ब गया है, ऊपर से रॉड गया और एक ये नीचे गया है बस। और रिजल्ट्स आपके सामने हैं। इसके पीछे दूसरा रखा था, वो वाला भी देख लेते हैं हम लोग। उसमें हमने क्या किया था कि लाइट साइड से लगाई थी। अभी लाइट देखिए चालू है, हमने इसको बंद ही नहीं किया है, ये अभी तक चालू है। बकेट ऑरेंज कलर का लिया था, ये देखिए इसका रिजल्ट देखिए। इसमें थोड़ा अलग टाइप की मक्खी फंसी है ऑरेंज कलर की वजह से, पता नहीं ये पहली बार ही मैंने ट्राई किया है। लेकिन मुझे एक चीज़ लग रहा है कि इसकी लाइट जो बाहर मार रहा है, अगर सेंटर में लगा दे तो ऊपर की तरफ लाइट लगेगी और कीड़े ज़्यादा अट्रैक्ट हो सकते हैं ऑरेंज कलर की वजह से। लेकिन इसमें पतंग नहीं फंसा, ये एक चीज़ नोट करिए आप। देखिए इसमें केवल काले काले टाइप का कोई मक्खी है, फल मक्खी टाइप में यही फंसी है। ये देखिए मक्खी है हंड्रेड परसेंट। ये ये फ़ायदा है, ये अलग टाइप का कीड़ा ट्रैप कर रहा है, तो इसको हम बंद कर देते हैं अभी। तो दोस्तों इस तरीके से हमारा ये जुगाड़ ट्रैप काम कर रहा है बहुत ही बेहतरीन तरीके से। आपको क्या लग रहा है इसके बारे में, कमेंट सेक्शन खाली है, ज़रूर बताइएगा। दोस्तों हमने सारे प्लॉट में अलग अलग तरीके के ट्रैप लगाए। ये ट्रैप में ज़्यादा फ़र्क कुछ नहीं रहता है, बस ल्यूअर में फ़र्क रहता है। इसके अलावा दोस्तों मिथिल यूजिनॉल, ये एक रसायन ऐसा है, इससे जो है फल मक्खी काफ़ी अट्रैक्ट होती है। तो उस टाइप का भी मार्केट में भी आपको मिथिल यूजिनॉल वाला ट्रैप मिल जाता है। लेकिन मिथिल यूजिनॉल वाला ट्रैप अगर जुगाड़ टाइप से करें, एक बोतल ले लीजिए, बोतल में आप एक लकड़ी ले लीजिए, लकड़ी जो है मिथिल यूजिनॉल में डाल दीजिए, वो बोतल में डाल दीजिए और बोतल के दोनों साइड से छेद कर दीजिए बहुत छोटे छोटे, जिसमें बस मक्खी अंदर जाए बाहर ना निकले। जब मक्खी अंदर चली जाती है तो उसमें जो है फल मक्खी मरने के लिए कोई केमिकल अंदर डाल देंगे तो मक्खी अंदर जाएगी और उसके स्मेल से जो है मक्खी वहीं पर मर जाएगी। तो ऐसे जुगाड़ आप बीस बीस पचास पचास रुपये में जो है ढेर सारे मिथिल यूजिनॉल रसायन का इस्तेमाल करके अलग अलग ट्रैप कर सकते हैं। इसके अलावा भी एक ट्रैप जो आता है दोस्तों, वो है सोलर ट्रैप। सोलर ट्रैप हमें काफ़ी महंगा पड़ेगा मार्केट में, पाँच हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार रुपये का आता है। सोलर ट्रैप केवल रात को काम करते हैं। वो बड़े बड़े पेस्ट जैसे यही पतंग हुआ, वाइट ग्रेप का जो बड़ा बिट्टल होता है वो पकड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो वो काफ़ी महंगा होता है। उसके जगह पे हम अल्टरनेटिव ये लाइट वाला बल्ब वाला इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास ऐसी लाइट नहीं है तो बारह वोल्ट बारह एम्पियर की बैटरी रात भर लगा दीजिए, दो दिन चलेगी, उसके बाद चार्जिंग करके फिर लगा दीजिए, बस इस तरीके से आप कर सकते हैं। अगर आपके पास बजट है, सोलर ट्रैप आप ले सकते हैं तो सोलर ट्रैप ले लीजिए, लेकिन वो चोरी भी हो सकता है, खेत से कोई उठा के ले जा सकता है, तो वो काफ़ी महंगा पड़ सकता है। तो दोस्तों जो हमने यहाँ पे ट्रैप किए हैं ये, तो इसकी कीमतें क्या है? कीमतें में अगर बात करें तो देखिए ये डेढ़ सौ से दो सौ रुपये इसकी कीमत है। ये Pheromone Trap पचास से सौ रुपये के आसपास आता है। ये वोटा टी सौ से डेढ़ सौ रुपये के आसपास आता है। ये थोड़ा महंगा है, ढाई सौ से तीन सौ रुपये के आसपास आता है। ये पचास से सौ रुपये के आसपास। और दोस्तों, और जो हमने ये जुगाड़ ट्रैप दो बनाए हैं, इसमें क्या है कि आपको बस एलईडी लगती है तीस चालीस रुपये की, और ये बकेट लगेगा पचास रुपये, सौ रुपये में ये भी बन जाएगा बकेट वाला। और यहाँ पे ये साठ वाट का एक बल्ब लिया है, दस रुपये का मेरे हिसाब से आता होगा। और ये रॉड हमने वेल्डिंग करके लिया है और ये एक बकेट लिया। ओवरऑल इसमें डेढ़ दो सौ रुपये खर्चा हुआ है, लेकिन ये भी लाइफ टाइम है। ये सारे ट्रैप जो आप लाइफ टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों फ़ायदे में और अहम बात देखा जाए तो क्या होता है कि आप अगर इन कीड़ों को अगर पकड़ ले तो आपको स्प्रे जो करते हैं रेगुलर डेली स्प्रे करते हैं, वहाँ पे आपका डेली खर्चा वहाँ पे बच जाएगा। आप जब स्प्रे करते हैं तो दो हज़ार तीन हज़ार का एक टाइम पे दो सौ लीटर पानी में दवा करके स्प्रे करते हैं, लेकिन दो तीन हज़ार के अगर ट्रैप्स एक बार लाएंगे तो वो लाइफ टाइम चलेंगे, बस उसके ल्यूअर चेंज करना पड़ेगा आपको। तो ये बहुत ही बड़ा आपका फ़ायदा हो जाएगा। अगर आप ऑर्गेनिक खेती करते हैं तो वहाँ पर आप केमिकल स्प्रे नहीं कर पाते हैं, तो उसके जगह पे आप ये ट्रैप्स ऐसे छोटे-छोटे जुगाड़ू ट्रैप, खुद से बनाए हुए ट्रैप अगर आप इस्तेमाल करते हैं, थोड़ा सा स्टडी करते हैं, इसके बारे में जानकारी लेते हैं, तो आपको पेस्ट मैनेजमेंट में जो है बहुत बड़े हद तक जो है कामयाबी हासिल हो सकती है। तो ये आप ज़रूर कोशिश कीजिएगा। तो फ़ायदे इसके बहुत सारे हैं, नुकसान कोई नहीं है दोस्तों, थोड़ा बहुत एफर्ट्स आपको लेना है बस, इसके अलावा कुछ नहीं है। तो दोस्तों आपको ये ओवरऑल हमारा ये ट्रैप का आज का वीडियो, मतलब हमने सारे ट्रैप्स लिए, काफ़ी सारा एफर्ट्स लिए, आपको क्या लग रहा है इसमें से कौन सा ट्रैप आपको बढ़िया लग रहा है? वैसे तो मैंने कोशिश की है सारे ट्रैप जो है लो बजट में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इतना मैंने कोशिश की आपको सारा डिटेल में जानकारी देने की। आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इतनी मेहनत करके हमने रात में शूट किया, दिन में शूट किया, दो तीन दिन जाके इसको पूरा ट्रैप्स को मॉनिटर किया और मज़ा भी आया हमें बहुत सारा शूट करने में। तो इस वीडियो को ढेर सारा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दिल खोल के शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।